फिरोजाबाद थाना उत्तर क्षेत्र सत्यनगर टापा में गुरुवार दोपहर एक युवक द्वारा दिनदहाड़े खुलेआम तमंचा लहराकर एक घर में घुस उपद्रव मचाने का मामला चर्चा में छाया हुआ है। इसके कुछ वीडियो भी वायरल हो चुके हैं।
पुलिस का डर भी उसे नहीं लगा, बेखौफ दिखाया तमंचा। दरअसल मामला आज दोपहर का बताया जा रहा है, जिसमें एक युवक द्वारा किसी के घर में घुसकर उपद्रव मचाने के साथ ही खुलेआम तमंचा लहराकर लोगों को अपना अंदाज दिखाना बताया गया। लोगों के अनुसार जो सूचना पर पहुंचे तो क्षेत्रीय चौकी इंचार्ज तक उसने तमंचा तान दिया। उसके बाद तो वह भाग गया। बाकी सूचना पर पहुंची थाना पुलिस उसे तलाश कर रही है। वहीं पुलिस पर तमंचा तानने का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है, जिसको लेकर तरह तरह की चर्चाएं हो रही हैं। तो क्षेत्रीय लोगों के अनुसार आए दिन ये लड़का ऐसे खुरापाती धंधे करता रहता है, उसके बाद दिल्ली भाग जाता है। बताया जाता है कि इसके मामा व परिवार को इनकी सुरक्षा मिलती रहती है। एक व्यक्ति ने तो ये तक कहा कि जब छत पर यह तमंचा लेकर खड़ा था तो इसका तमंचा छीना गया, इस पर धक्का देकर वह भाग गया। इस संबंध में थाना प्रभारी उत्तर के सीयूजी नंबर पर जब बात की गई तो उनका कहना था कि एक बाबू नाम के युवक द्वारा किसी के घर में घुसकर उपद्रव मचाने का मामला संज्ञान में आया है। मौके पर जब चौकी इंचार्ज पहुंचे तो हवा में फायर करते हुए वह भाग गया। फिलहाल उसको तलाशा जा रहा है। फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।